हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते, स्वागत है आपका jpmd में। आज के करंट अफेयर में हम लोग देखेंगे 19 मई 2023 के करंट अफेयर, जो आ, आने वाले सभी परीक्षाओं के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। अगर आप लोग चाहते हैं कि हमारे रेगुलर वीडियो मिलते रहें तो जल्द से जल्द चैनल को सब्सक्राइब कर लें। चलिए जान लेते हैं आज का मंत्र क्या है। चुनौतियाँ जीवन को दिलचस्प बनाती हैं और उन पर काबू पाने से जिंदगी संपूर्ण बनती है। जो चुनौतियाँ हैं वो हम लोग को क्या करती हैं और दिलचस्प बनाती है जीवन को, और हम लोग जब उसको पार कर लेते हैं तो हमारा जीवन बहुत ही सफल हो जाता है, संपूर्ण हो जाता है। सबसे पहले जान लेते हैं कि आज हम लोग क्या देखने वाले हैं आगे। मोदी जी जापान की यात्रा पर गए हैं, दलाई लामा से खिलाड़ी लोग मिला है, राफेल नडाल इस बार नहीं खेलेंगे, सिद्धारमैया मुख्यमंत्री बनने वाले हैं, और नीतीश कुमार ने बहुत सारा उद्घाटन किया है और ये कानून मंत्री, नए कानून मंत्री बने हैं। किरण रिजिजू जो चंद्रयान पर है इस पर। ऐश्वर्या राय कांस में महोत्सव में शामिल हुई हैं। बैद्यनाथ धाम से भी चंद्रयान पर भी न्यूज आया है। राफेल नडाल नहीं खेलने वाले हैं। पीएम मोदी जी सेवन शिखर सम्मेलन में भाग लेने के लिए जापान हुए रवाना। पीएम मोदी जापान गए हैं, कहाँ, किस लिए? जी सेवन शिखर सम्मेलन के लिए। दो तीन रोज में पहले भी मैंने आप लोग को बताया था कि मोदी जी जापान जाने वाले हैं जी सेवन शिखर सम्मेलन के लिए। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 19 से 21 मई तक हिरोशिमा में होने वाले जी सेवन शिखर सम्मेलन में भाग लेने के लिए शुक्रवार यानी आज जापान रवाना हो गए। अब यहाँ याद रखना है कि कब से कब तक ये सम्मेलन हो रहा है, 19 से 21 मई। और कहाँ हो रहा है? जापान में। तो जापान के हिरोशिमा शहर में। जी शिखर सम्मेलन में विविध विषयों में विचारों के स्वस्थ आदान प्रदान की आशा है। पीएम ने लिखा, जापान के बाद पपुआ न्यू गिनी और ऑस्ट्रेलिया दौरे पर जाऊंगा। अब देखिए यहाँ से जापान से कहाँ जाने वाले हैं मोदी जी? पापुआ न्यू गिनी और ऑस्ट्रेलिया। तो ये दोनों चीज़ याद रखना है। अब आप लोग को याद रखना होगा कि हिरोशिमा में जी सेवन शिखर सम्मेलन हुआ है, हिरोशिमा जापान, कब से कब तक? 19 मई से 21 मई। उसके बाद प्रधानमंत्री कहाँ जाने वाले हैं? पापुआ न्यू गिनी और ऑस्ट्रेलिया। सिद्धारमैया होंगे कर्नाटक के अगले मुख्यमंत्री, डिप्टी सीएम होंगे डी के शिवकुमार।
पिछले हम लोग कितने दिन से देखते आ रहे हैं कि कर्नाटक में चुनाव हो रहा है, तो अब उसके परिणाम भी आ गए हैं और कर्नाटक में क्या हुई है, कांग्रेस की जीत हुई है। अब यह यहाँ न्यूज आया है कि सीधा सिद्धारमैया जो है वे मुख्यमंत्री बनने वाले हैं और शिव कुमार उप मुख्यमंत्री। कांग्रेस नेतृत्व ने कर्नाटक के अगले मुख्यमंत्री के तौर पर सिद्धारमैया और उप मुख्यमंत्री के तौर पर डी के शिव कुमार के नाम की मंजूरी दी है। सिद्धारमैया इससे पहले 2013 से 2018 के बीच राज्य के मुख्यमंत्री रह चुके हैं। यही सिद्धारमैया हैं जो कर्नाटक के मुख्यमंत्री बनने वाले हैं। इनके पास क्या अनुभव है ये जान लीजिए। सिद्धारमैया कांग्रेस कर्नाटक में सबसे बड़े नेताओं में से एक हैं। उनके नाम तेरह बार बजट पेश करने का रिकॉर्ड है। ये तेरह बार बजट पेश कर चुके हैं। कहाँ पर? कर्नाटक में तेरह बार बजट पेश कर चुके हैं और दो बार डिप्टी सीएम रह चुके हैं। और मैंने बताया ही है कि 2013 से लेकर 2018 तक लगातार वो मुख्यमंत्री थे। 28 मई को नए संसद भवन का उद्घाटन करेंगे पीएम मोदी। हम लोग जानते हैं कि नया संसद भवन बन रहा है तो अब उसका उद्घाटन होने वाला है। किस तारीख को? 28 मई को। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 28 मई को नए संसद भवन का उद्घाटन करेंगे। लोकसभा सचिवालय के मुताबिक स्पीकर ओम बिरला, अब यहाँ याद करना है कि भारत के स्पीकर कौन है लोकसभा के? ओम बिरला ने गुरुवार को प्रधानमंत्री से मुलाकात कर उन्हें नए संसद भवन के उद्घाटन के लिए आमंत्रित किया। इससे पहले मार्च में प्रधानमंत्री ने नए संसद भवन का औचक दौरा किया था और निर्माण कार्य में लगे लोगों से बातचीत की थी। इतिहास में पहली बार, देखिए कोई भी चीज़ पहली बार होता है तो क्वेश्चन बनता है। इतिहास में पहली बार किसी आईपीएल मैच में दोनों टीमों के खिलाड़ियों ने लगाया शतक। मैं तो मेहनत कर रही हूँ और अब आपकी बारी है, आप भी मेहनत करिएगा तो सफल होइएगा। एक से दो बार वीडियो को देखिएगा, आपको समझ में आएगा। बहुत ही आसानी से आप परीक्षा में आंसर लिख दीजिएगा, क्योंकि मैं वन लाइनर नहीं बताती हूँ, डेप्थ में पूरा चीज़ बताती हूँ। अगर इसको आप एक से दो बार सुनिएगा तो बहुत ही लाभ मिलेगा। आईपीएल 2023 में गुरुवार को आरसीबी के विराट कोहली ने एसआरएच के खिलाफ मैच में तिरसठ गेंदों में 100 रन, जबकि एसआरएच के विकेट कीपर बल्लेबाज हेनरिक क्लासेन ने इक्यावन गेंदों पर 104 रन बनाए। आईपीएल के इतिहास में ऐसा पहली बार हुआ जब एक ही मैच में दोनों टीमों के खिलाड़ियों ने शतक लगाया। कोहली ने आईपीएल में सर्वाधिक छह शतक जड़ने के रिकॉर्ड की बराबरी की। अब यहाँ ध्यान रखिए, कोहली के कितने शतक हो गए हैं? छह शतक। और ये बराबरी किया है क्रिस गेल का, उसका भी छह शतक है।
पृथ्वी से तीन गुना चौड़े सन स्पॉट में हुआ विस्फोट, एक और सौर तूफान आने की आशंका। पृथ्वी से तकरीबन तीन गुना चौड़े एक बड़े सन स्पॉट में मंगलवार को विस्फोट हो गया, जिससे निकले एक्स श्रेणी के सोलर फ्लेयर से उत्तरी अमेरिका में रेडियो ब्लैक आउट हो गया। शोधकर्ताओं को आशंका है कि सन स्पॉट से एक और बड़ा सौर तूफान पृथ्वी से टकरा सकता है। इससे पहले मार्च में पृथ्वी से जी से जी फोर श्रेणी का सौर तूफान टकराया था। उन्नीस वर्षों में पहली बार फ्रेंच ओपन नहीं खेलेंगे चौदह बार के चैंपियन चैंपियन राफेल नडाल। अब देखिए ये क्वेश्चन बन सकता है, राफेल नडाल बहुत ही महत्वपूर्ण खिलाड़ी हैं, वे चौदह बार चैंपियन रहे हैं और इस बार वो नहीं खेल रहे हैं फ्रेंच ओपन, तो इससे क्वेश्चन बनेगा, ध्यान रखिएगा। सबसे अधिक चौदह बार, अब यहाँ ये भी नोट करना है कि सबसे अधिक बार फ्रेंच ओपन किसने जीता, तो राफेल नडाल। चौदह बार फ्रेंच ओपन किसने जीता, तो राफेल नडाल। जीतने वाले स्पेन के, अब कहाँ के खिलाड़ी हैं, तो स्पेन के खिलाड़ी हैं। छत्तीस वर्षीय टेनिस खिलाड़ी, क्या चीज़ के खिलाड़ी हैं राफेल नडाल? टेनिस खिलाड़ी हैं। राफेल नडाल टेनिस खिलाड़ी हैं जो फ्रेंच ओपन 2023 में हिस्सा नहीं लेंगे। 2004 के बाद यह पहली बार होगा जब नडाल यह टूर्नामेंट नहीं खेलेंगे। कूल्हे की चोट से जूझ रहे नडाल ने कहा, यह निर्णय नहीं बल्कि मेरे शरीर ने लिया है। यह निर्णय मैंने नहीं लिया बल्कि मेरे शरीर ने लिया है, क्योंकि वह चोटिल है। बिहार के सीएम नीतीश ने, अब देखिए बिहार के करंट अफेयर, हम लोग बिहारी हैं तो बिहार के करंट अफेयर से भी क्वेश्चन आएगा, तो इसका ध्यान रखिए। बिहार के सीएम नीतीश ने पुलिस के पाँच सौ छिहत्तर वाहनों का किया लोकार्पण। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने बुधवार को राज्यों के पुलिस थाने व पुलिस मुख्यालय की विभिन्न इकाइयों के लिए पाँच सौ छिहत्तर वाहनों का लोकार्पण किया। उन्होंने ट्विटर पर इनकी तस्वीरें शेयर करते हुए लिखा है, इससे पुलिस की कार्यकुशलता बढ़ेगी। इससे पहले पीएम सीएम नीतीश ने चौहत्तर थाना भवनों सहित एक सौ चौहत्तर पुलिस गृह रक्षा वाहिनी अग्निशमन भवनों का उद्घाटन किया था। ये हमारे देश के नए कानून मंत्री हैं अर्जुन राम मेघवाल। ये किरण रिजिजू का स्थान लेंगे। इसके पहले कानून मंत्री कौन थे? किरण रिजिजू। अब अब कौन बन गए हैं? अर्जुन राम मेघवाल। कौन है देश के नए कानून मंत्री? अर्जुन राम मेघवाल। केंद्रीय राज्य मंत्री अर्जुन राम मेघवाल को कानून मंत्रालय का स्वतंत्र प्रभार सौंपा गया है। राजस्थान निवासी रिटायर्ड आईएएस अधिकारी मेघवाल 2019 में तीसरी बार लोकसभा सांसद चुने गए थे और वह डाक विभाग में टेलीकॉम ऑपरेटर रह चुके हैं। एमए राजनीति शास्त्र किया है, फिर एल एल बी और एमबीए की शैक्षणिक योग्यता वाले दलित नेता मेघवाल की शादी चौदह वर्ष की उम्र में हुई थी।
जुलाई में चंद्रयान तीन के प्रक्षेपण की पूरी तैयारी। बेंगलुरु इसरो जुलाई के दूसरे हफ्ते में चंद्रयान थ्री मिशन को लॉन्च करने जा रहा है। लक्ष्य चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर अंतरिक्ष यान की लैंडिंग कराने का है। इसरो के वरिष्ठ अधिकारी ने बताया कि इस साल मार्च में चंद्रयान थ्री अंतरिक्ष यान जरूरी परीक्षणों पर खरा उतरा है। इसमें स्वदेशी लैंडर मॉड्यूल और एक रोवर शामिल है। इस मिशन पर करीब 9000 करोड़ रुपए खर्च होंगे। चंद्रयान थ्री कब लॉन्च होगा? जुलाई में। श्रावणी मेला 4 जुलाई से लगने जा रहा है। उन्नीस साल बाद इस बार उनसठ दिनों तक चलेगा मेला। मलमास के कारण 19 साल बाद इस बार सुल्तानगंज में श्रावणी मेला उनसठ दिनों तक चलेगा और यह मेला 4 जुलाई से लेकर 31 अगस्त तक चलेगा। अब यहाँ जान लेना जरूरी है कि मलमास किसे कहते हैं? दो मास को हम लोग उसको दो मास कहते हैं। इस साल दो महीने का सावन होगा, इसलिए ये ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि ये 19 साल के बाद इस बार दो महीने का सावन है, सावन दो महीने रहेगा। इसलिए बैद्यनाथ धाम बाबा भोलेनाथ की नगरी में दो महीने तक हम लोग दर्शन कर सकते हैं। अब कटिहार से एक समाचार आया है, बहुत ही अच्छी खबर है। कटिहार रेल मंडल से पहले बांग्लादेश के लिए चली थी ट्रेन, अब नेपाल के लिए भी दौड़ेगी। कटिहार रेल मंडल से बांग्लादेश के बाद अब नेपाल के बीच ट्रेन की सेवाएं शुरू हो रही हैं। कटिहार भारत का एकमात्र ऐसा रेल मंडल होगा जहां से दो देश के लिए ट्रेन का आवागमन होगा। अब यहां पर देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हो गया, कटिहार से दो देश के लिए ट्रेन का आवागमन हो रहा है। कौन कौन देश है? नेपाल और बांग्लादेश। अब आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है कि किस हमारे पड़ोसी देश में कटिहार से ट्रेनें चल रही हैं, तो कौन कौन देश है? नेपाल और बांग्लादेश। पूर्वोत्तर सीमांत रेलवे के महाप्रबंधक से जानकारी मिली है कि कटिहार रेल मंडल के बथनाहा रेलवे स्टेशन से नेपाल के विराटनगर स्टेशन, अब यहाँ याद रखना है कहाँ से कहाँ चलेगी, तो कटिहार के बथनाहा से नेपाल के विराटनगर स्टेशन के लिए ट्रेन का आवागमन शुरू कर दिया जाएगा। वर्ष 2022 में कटिहार न्यू जलपाईगुड़ी से बांग्लादेश के लिए मिताली एक्सप्रेस की शुरुआत की गई थी। अब देखिए इसको भी अंडरलाइन कर लीजिए, कहाँ से कहाँ तक हुई थी? कटिहार न्यू जलपाईगुड़ी से बांग्लादेश के लिए कौन एक्सप्रेस? मिताली एक्सप्रेस।
बिहार में मानक से चार गुना अधिक हो रही है पानी की बर्बादी। जल चौपाल लगाकर पेयजल की बर्बादी रोकने में जीविका दीदी से सहायता लिया जाएगा। अब देखिए यहाँ पानी की बर्बादी हो रही है, पानी को कभी बर्बाद नहीं करना चाहिए, पर्यावरण असंतुलन हो जाएगा, इसका हम लोग को ध्यान रखना होगा। लेकिन यहाँ पर बर्बादी हो रहा है, लेकिन अच्छा सरकार ने फैसला लिया है कि अगर कोई बर्बादी करेगा तो उसको पाँच हज़ार तक जुर्माना लगाया जाएगा। अगर वो पहली बार बर्बादी कर रहा है तो उस पर एक सौ पचास रुपये का जुर्माना, दूसरी बार करेगा तो चार सौ रुपये और तीसरी बार करेगा तो पाँच हज़ार रुपये तक का जुर्माना लगाया जाएगा। और इस सबको इस बचने के लिए, पेयजल की बर्बादी को रोकने के लिए जीविका दीदी से सहायता लिया जाएगा। और इसकी पहले चरण की शुरुआत दरभंगा और वैशाली से शुरू हुआ है। अब यहाँ ध्यान रखना है कि जल की बर्बादी रोकने के लिए जीविका दीदी से जो सहायता लिया जा रहा है उसकी शुरुआत कहाँ कहाँ से हुई है, किस जिला से, तो दरभंगा और वैशाली जिला से। चलिए एक प्रेरणा ले लेते हैं। कठिन चीज़ें तब करें जब सरल हो और बड़ी चीज़ें तब करें जब वो छोटी हो। एक कदम से यात्रा शुरू होती है। अगर कोई खिलाड़ी एम्पायर की मंजूरी के बिना लौटता है तो उसे रिटायर आउट कहा जाता है। पंजाब के अथर्व तायडे ने खुद को रिटायर्ड आउट कर लिया। कोई भी खिलाड़ी उनको आउट करने में असफल रहा था, लेकिन बड़े शॉट न लग, लगाने में असफल जब हो गए तो उन्होंने क्या किया, अपने आप को रिटायर्ड आउट कर लिया। रिटायर्ड आउट ये क्या है? रिटायर्ड आउट में खिलाड़ी अपनी मर्जी से मैदान छोड़ता है। स्कोर बोर्ड पर उसे आउट माना जाता है और वो इनिंग के किसी भी हिस्से में दोबारा बैटिंग करने नहीं आ सकता। अंतर्राष्ट्रीय टी ट्वेंटी में कोई खिलाड़ी रिटायर आउट नहीं हुआ। हालांकि टी ट्वेंटी में ऐसा पांच बार हो चुका है। आईपीएल के इतिहास में अश्विन रिटायर आउट होने वाले पहले खिलाड़ी हैं। अब यहाँ अंडरलाइन करना है कि अश्विन क्या है, सबसे पहले रिटायर आउट होने वाले खिलाड़ी हैं। टेस्ट में 2001 में बांग्लादेश के खिलाफ श्रीलंका के मरवन अट्टापट्टू और महेला जयवर्धने एक ही पारी में रिटायर्ड आउट हुए थे। फरवरी देश के इतिहास में सबसे गर्म। बीते फरवरी महीनों में गर्मी का रिकॉर्ड बना है। देश में मौसम विभाग की ओर से साल 1901 से दर्ज किए जा रहे तापमान के लिहाज से फरवरी सबसे गर्म रहा। अब 1901 से लेकर आज तक में सबसे गर्म कौन रहा? फरवरी महीना। यह जानकारी भारतीय रिजर्व बैंक की ताज़ा रिपोर्ट में हुआ। अब यह जानकारी किसने दिया है? भारतीय रिजर्व बैंक ने। जो 2023 है, इसी साल के फरवरी देश के इतिहास में सबसे गर्म रहा। दुनिया में बीते साल आठ सौ तिरासी लोगों को फांसी दी गई है, पाँच साल में सबसे ज़्यादा। इतना लोगों को पूरी दुनिया में आठ सौ तिरासी लोगों को फांसी दी गई।
एमनेस्टी इंटरनेशनल के मुताबिक, अभी रिपोर्ट किसने प्रकाशित किया है? एमनेस्टी इंटरनेशनल के मुताबिक बीते साल आठ सौ तिरासी लोगों को फांसी दी गई। 2021 की तुलना में तिरपन प्रतिशत की बढ़ोतरी हुई। पाँच साल में यह सबसे ज़्यादा। बताइए 2021 से 2022 में इसकी बढ़ोतरी कितनी हुई है? तिरपन परसेंट। और दुनिया में सबसे ज़्यादा फांसी के मामले कहाँ आए हैं? सत्तर परसेंट मामले ईरान में आए हैं। और एशिया में चलते हैं, एशिया में बांग्लादेश सबसे ज़्यादा मौत की सज़ा सुना रहा है। वो एक सौ उनहत्तर लोगों को मौत की सज़ा सुनाई है। एशिया प्रशांत क्षेत्र में सबसे ज़्यादा बांग्लादेश में एक सौ उनहत्तर लोगों को मौत की सज़ा सुनाई गई। इसके बाद भारत में एक सौ पैंसठ और पाकिस्तान में एक सौ सत्ताईस लोगों को मौत की सज़ा सुनाई गई। नई शिक्षा नीति यूजीसी 300 छात्र एम्बेसडर बनाएगी या एनईपी साथी कहलाएंगे। अब नई शिक्षा के लिए यूजीसी क्या करेगी? एनईपी साथी 300 छात्रों को बनाने वाली है। वो क्या करेंगे? शिक्षा का नई शिक्षा नीति का प्रचार करेंगे। एनईपी सारथी बनने के लिए छात्रों में रचनात्मकता का होना बहुत जरूरी है। उसमें संगठन क्षमता, कुशलता आदि का होना बहुत जरूरी है। नामित छात्र का व्यक्तित्व असाधारण हो, बात रखने में कुशल हो, आउटरीच प्रोग्राम के लिए संगठनात्मक क्षमता, रचनात्मकता होना जरूरी है। टाइटैनिक फिल्म तो आप सभी ने देखी ही होगी। उस टाइटैनिक जहाज का जो ओरिजिनल में जो टाइटैनिक डूबी थी उसका मलबा का फोटो खिंचाया है। पहली बार टाइटैनिक जहाज के मलबे की 200 घंटे में 7 लाख तस्वीरें ली गई हैं। 7 लाख। तिहत्तर साल पहले अटलांटिक महासागर में ग्लेशियर से टकराने की वजह से डूबे टाइटैनिक जहाज की पहली बार 200 घंटे में करीब 7 लाख से अधिक तस्वीरें ली गई हैं। पहली बार इस तरह की थ्री डी तस्वीरें ली गई हैं। यह जहाज करीब 3800 मीटर नीचे डूबा था, लगभग 3 किलोमीटर और 800 मीटर के करीब नीचे डूबा है। कई स्पॉट क्या किए, इसके अंदर जाकर भी इसका फोटो ले रहे हैं और ये फोटो अब प्रकाशित हुआ। गीता प्रेस के शताब्दी वर्ष समारोह में शामिल होंगे प्रधानमंत्री मोदी। इसके पहले के न्यूज में भी मैंने आपको बताया था गीता प्रेस के शताब्दी समारोह के बारे में। 1923 में स्थापना के बाद अब कब इसकी स्थापना हुई है? 1923 में। अब तक बानवे करोड़ से अधिक हिंदू धार्मिक पुस्तकों का प्रकाशन करने वाली संस्था गीता प्रेस गोरखपुर के शताब्दी वर्ष समारोह में समापन कार्यक्रम में पीएम मोदी मुख्य अतिथि के रूप में शामिल होंगे। प्रबंध के अनुरोध पर पीएम मोदी ने समारोह में आने की स्वीकृति दी है। प्रधानमंत्री कार्यालय की तरफ से पीएम मोदी के आगमन की तिथि अभी फाइनल नहीं है। गीता प्रेस प्रबंध ने शताब्दी वर्ष समापन समारोह के लिए 30 मई को पीएम से श्री शिव महापुराण के विशिष्ट अंक के विमोचन की तैयारी की है। कौन सा पुराण? शिव महापुराण।
फाइजर ने भारत में चार जीवन रक्षक एंटीबायोटिक दवाओं की बिक्री पर लगाई अस्थायी रोक। ये दवाइयाँ हैं मैग्नेक्स, जोजिन, मैग्नामाइसिन इंजेक्शन, मैग्नेक्स फोर्ट। यूके सरकार ने दिवंगत महारानी एलिजाबेथ द्वितीय की अंत्येष्टि में खर्च किए एक हजार छः सौ पैंसठ करोड़ रुपए। चीन ने उसकी नाव डूबने के बाद तलाश अभियान में मदद के लिए भारत का जताया आभार। चीन ने हिंद महासागर में मछली पकड़ने वाली उसकी नौका डूबने से लापता हुई नाविकों की तलाश में ऑस्ट्रेलिया, भारत, श्रीलंका, इंडोनेशिया, मालदीव और फिलीपींस आदि की मदद के लिए आभार जताया है। दुनिया की सबसे महंगी आइसक्रीम की कीमत है पाँच लाख से अधिक। गिनीज ने शेयर की है इसकी तस्वीर। गिनीज बुक में यह रिकॉर्ड हुआ है पाँच लाख से अधिक कीमत की आइसक्रीम। आइसक्रीम का नाम है बायाकुया और यह आइसक्रीम आल्बा इटली में उगाए जाने वाले दुर्लभ व्हाइट ट्रफल से बनाया जाता है, जिसकी कीमत है बारह लाख प्रति किलोग्राम। टेस्ला ने भारत में कार फैक्ट्री स्थापित करने का प्रस्ताव रखा है। रॉयटर्स के मुताबिक अरबपति एलन मस्क की अगुवाई वाली इलेक्ट्रॉनिक कार निर्माता कंपनी टेस्ला ने भारत में एक फैक्ट्री स्थापित करने का प्रस्ताव रखा है। एक जुलाई से देश के बाहर क्रेडिट कार्ड से भुगतान पर लगेगा बीस परसेंट टैक्स। अभी तक पाँच प्रतिशत टैक्स लगता था, लेकिन अब बढ़ के हो गया है बीस प्रतिशत। कैबिनेट ने आईटी हार्डवेयर सेक्टर में पीएलआई व एक दशमलव जीरो आठ लाख करोड़ रुपए की उर्वरक सब्सिडी की मंजूरी दी है। छह वर्षों में इसके लिए सत्रह हजार करोड़ रुपए का बजट आवंटित किया गया है। बाढ़ कैसी भयावह आपदा है। भारत में 2022 में 25 लाख लोग प्राकृतिक आपदा के कारण देश के भीतर हुए विस्थापित। यह रिपोर्ट जेनेवा स्थित इंटरनल डिस्प्लेसमेंट मॉनिटरिंग सेंटर का है। एसबीआई का शुद्ध लाभ सालाना आधार पर तिरासी प्रतिशत बढ़कर चौथी तिमाही में रहा सोलह हजार छः सौ पंचानवे करोड़ रुपये। भारतीय स्टेट बैंक एसबीआई ने गुरुवार को बताया कि उसने वित्त वर्ष 2022-23 की चौथी तिमाही में सोलह हजार छः सौ चौरानवे करोड़ रुपए का शुद्ध लाभ कमाया है। यह वित्त वर्ष 2021-22 की चौथी तिमाही के नौ हजार एक सौ तेरह दशमलव पाँच तीन करोड़ के लाभ से करीब तिरासी दशमलव एक आठ प्रतिशत अधिक है।
गंगा नदी की स्वच्छता के लिए गठित स्वच्छ गंगा कोष में पिछले आठ वर्षों में 733 करोड़ रुपए मिले। वर्ष 2022-23 के दौरान एक सौ अट्ठाईस दशमलव एक पाँच करोड़ रुपए प्राप्त हुए और इस अवधि में इकतीस दशमलव चार चार करोड़ रुपए खर्च किए गए। पीएम मोदी ने उड़ीसा की पहली वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन का किया उद्घाटन। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने गुरुवार को ओडिशा में कई रेलवे परियोजनाओं का लोकार्पण कर राज्य की पहली वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन का उद्घाटन किया। यह ट्रेन पुरी से हावड़ा पश्चिम बंगाल के बीच चलाई जाएगी। या इसको याद रखिएगा, ट्रेन कहाँ से कहाँ तक? पुरी से हावड़ा के बीच चलाई जाएगी, जो छः से छः बजकर तीस घंटे में सफ़र पूरी करेगी, यानी साढ़े छः घंटे में यह सफ़र कहाँ से कहाँ तय करेगी? पुरी से लेकर हावड़ा तक। यह देश की सत्रहवीं वंदे भारत एक्सप्रेस है। आज के लिए बस इतना ही। फिर कल और सारे करंट अफेयर के साथ उपस्थित होंगी। तब के लिए, तब तक के लिए धन्यवाद jpmd से जुड़ने के लिए।